नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं angel one account को कैसे बंद कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा कैसे आप अपने angel one demat account को परमानेंटली क्लोज करेंगे। बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा और मैं आपको यहां पे हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूं आपका Angel One demat account permanently close हो जाएगा, यानी हमेशा के लिए आपका angel one demat account बंद हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना angel one एप्लीकेशन आप यहाँ पे सिंपली आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि आपका angel one में कोई भी माइनस बैलेंस तो नहीं है, आपका कोई भी माइनस बैलेंस या आपका कोई भी शेयर वगैरह खरीद के रखें अपना angel one में, तो उसको सबसे पहले सेल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे चेक कर लेंगे कि आपके यहाँ पे अकाउंट में angel one account पे कोई भी माइनस बैलेंस तो नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, आपको यहाँ पे नीचे देखने मिलेगा पोर्टफोलियो। बस क्या करेंगे, इस पोर्टफोलियो में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप चेक कर लेंगे आप यहाँ पे कोई भी शेयर शेयर तो नहीं बचा हुआ, सेल भी करने का रहेगा तो यहाँ पे आपको सेल करना होगा। यहाँ पे सारा कुछ चेक करेंगे। उसके बाद क्या करना, आपको यहाँ पे नीचे देखने मिलेगा फंड्स। बस क्या करेंगे, इस फंड्स में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप चेक कर लेंगे कि आपका जो angel one में है कोई मार्जिन बैलेंस तो नहीं बचा हुआ। अगर बचा हुआ रहेगा, अगर माइनस रहेगा तो यहाँ पे आपको पे करना होगा, तब आप अपना अकाउंट को बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सबसे पहले चेक कर लेंगे आपका angel one में कोई भी माइनस बैलेंस या भी कोई भी होल्डिंग शेयर तो नहीं बचा हुआ। यहाँ सबसे पहले यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे मेरा जो है होल्डिंग्स भी जीरो जीरो है, उसके बाद फंड्स भी मेरा यहाँ जीरो जीरो है। तो इस तरह से अपना पहले क्या करेंगे, चेक कर लेंगे। यहाँ पे अपना सारा कुछ चेक करने के बाद अपना पोर्टफोलियो और यहाँ पे अपना फंड्स सारा कुछ यहाँ पे चेक कर लेंगे। आपके यहाँ पे कोई कोई भी माइनस बैलेंस पे तो नहीं है, तो यहाँ पे सारा कुछ चेक कर लेंगे। Then यहाँ पे अपना चेक करने के बाद यहाँ पे आपका सारा कुछ क्लियर करने के बाद then आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना अकाउंट को क्लोज करने के लिए यानी हमेशा के लिए बंद करने के लिए सिंपली यहाँ पे आपको आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे आप इस एप्लीकेशन के थ्रू अपना अकाउंट बंद नहीं कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ता है, यहाँ पे आपको सिंपली एक मेल सेंड करना पड़ता है। तो उसके लिए क्या करना आपको अपना जीमेल एप्लीकेशन, इस जीमेल एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको क्या मेल भेजना है, क्या क्या लिखना है, सारा कुछ इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ। बस क्या करेंगे, यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा कंपोज। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस कंपोज में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखना, यहाँ पे आप जब भी मेल सेंड करेंगे angel one को, तो एंजल ब्रोकिंग को जब भी आप अपना मेल सेंड करेंगे आपको उसी मेल आईडी से मैसेज सेंड करना है, यहाँ पे ईमेल सेंड करना जो आपने जो कि आप angel one account जब बनाए होंगे उस समय अपना मेल आईडी दिए होंगे, उसी मेल आईडी से यहाँ पे आपको ईमेल सेंड करना है, यानी मेल सेंड करना है। तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा आपका यहाँ पे ईमेल आईडी आ जाएगा ऊपर में। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर में देखने मिलेगा, इसमें क्लिक करेंगे एरो में तो यहाँ पे आपका मेल आईडी आ जाएगा। जिस भी मेल से अपना सेंड करना चाहते हैं, जो भी मेल आईडी से अपना angel one बनाए होंगे, एंजल ब्रोकिंग बनाए होंगे उस मेल आईडी को सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पे ऑलरेडी पहले से सेलेक्ट है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा टू, तो यहाँ पे क्या करेंगे आप यहाँ पे सिंपली क्या लिखना है S U double P O R T support at the rate, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे A N G E L angel B R O K I N G angel broking, यहाँ पे लिखेंगे एंजल ब्रोकिंग डॉट कॉम। यहाँ पे आपको जिस तरह मैं लिख रहा हूँ गाइस सेम सेम आपको इस तरह से लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा ऐड रिसिप्ट, यहाँ पे क्या करना है नीचे में इस जगह क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका support at rate angel broking dot com यहाँ पे आपका ऐड हो चुका। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा सब्जेक्ट, तो क्या करना है सिंपली आपको इस सब्जेक्ट में क्लिक करना। सब्जेक्ट में गाइस यहाँ पे आपको लिखना है I want I want to close my account, यहाँ पे आपको लिखना I want to close my account. उसके बाद गाइस सब सब्जेक्ट लिखने के बाद यहाँ पे आपको नीचे देखने मिलेगा कंपोज ईमेल, बस क्या करना आपको इस कंपोज ईमेल में क्लिक करना। क्लिक करने के बाद सिंपली फिर से आपको यहाँ पे लिखना है I want to close I want to close my account. उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे स्पेस देके आपको नीचे आ जाना है। जैसे नीचे आएंगे नीचे आपको यहाँ पे लिखना है my client I D, my client I D. उसके बाद यहाँ पे इस तरह से देना है गाइस। यहाँ पे आपको जिस तरह मैं लिख रहा हूँ इस तरह लिखने के बाद यहाँ पे आप क्या करेंगे, आपका जो क्लाइंट आईडी होगा आपका angel one का, यहाँ पे क्या करेंगे अपना क्लाइंट आईडी लिखेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना क्लाइंट आईडी यहाँ पे अपना फिल कर लेता हूँ गाइस। यहाँ पे अपना क्लाइंट आईडी फिल करेंगे। उसके बाद फिर से आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे स्पेस देना है, फिर से फिर लिखेंगे यहाँ पे माई जीमेल माई जीमेल, उसके बाद यहाँ पे स्पेस देंगे इस तरह से। उसके बाद my Gmail is my Gmail is, उसके बाद यहाँ से लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना जो भी मेल आईडी अपना मेल आईडी से बनाए होंगे आपका angel one, उसी मेल आईडी यानी उसी जीमेल आईडी को यहाँ पे फिलअप करेंगे। जो भी आपका जीमेल आईडी होगा सिंपली क्या करेंगे यहाँ अपना जीमेल आईडी को फिलअप करेंगे। यहाँ अपना जीमेल आईडी को फिलअप करने के बाद फिर से यहाँ पे क्या करना आपको स्पेस देके नीचे आ जाना है। स्पेस देके नीचे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ क्योंकि मैं पहले से यहाँ पे लिख के रखा हूँ। यहाँ पे इस तरह से आपको पेस्ट करना, तो चलिए मैं पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे आपको सारा कुछ लिखने के बाद यहाँ पे आप नीचे लिखेंगे reason for account closing due to insufficient funds I can't invest that I that's I want to close my account. इस तरह से सेम सेम मैं यहाँ पे लिखा हूँ गाइस, इस तरह से आपको यहाँ पे नोट डाउन कर लेना। तो आप यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हैं, मैं आपको स्क्रीनशॉट भी आपको यहाँ पे स्क्रीन में दे दूंगा, वहां से आप इसको क्या करेंगे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। स्क्रीनशॉट लेने के बाद जिस तरह से यहाँ पे मैं लिखा हूँ इसी तरह सेम सेम आपको यहाँ पे लिख लेना है। यहाँ पे अपना सारा कुछ सही सही लिखने के बाद यहाँ पे अपना I want to close my account, my client I D, my Gmail is, इतना अपना सारा कुछ यहाँ सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर साइड देखने मिलेगा सेंड करने का एक ऑप्शन। बस क्या करेंगे इस सेंड एरो में, इसमें एरो में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे जो ईमेल यहाँ पे सेंडिंग हो रहा है। जैसे आप यहाँ पे मेल सेंड कर देंगे, मेल सेंड करने के बाद angel one की तरफ से आपको एक मेल आएगा। मेल लगभग पाँच से छह मिनट के अंदर एक मेल आता है। मेल आने के बाद उस मेल आईडी में आपको वहाँ पे मेंशन किया हुआ रहता है जो आपका अकाउंट है लगभग छह से सात दिन के अंदर अंदर आपका परमानेंट, आपका जो अकाउंट है परमानेंट क्लोज कर दिया जाएगा। यहाँ पे करने के बाद देख देख सकते हैं गाइस मुझे अभी एक मैसेज आ चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं लगभग दस बज के सैंतालीस मिनट मुझे एक मैसेज आ चुका है जो कि मैंने अभी भी मैसेज किया है। उसके बाद इस यहाँ पे क्या करना है, इस मैसेज में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो रीजन केस, यानी मेरे यहाँ पे रीजन केस यहाँ पे हो चुका है, यानी मैंने यहाँ पे केस फाइल कर दिया यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने मिलेगा I want to close my account इस तरह से। और उसके बाद यहाँ पे आप ऊपर करके यहाँ पे स्क्रॉल मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे सर्विस रेफरेंस नंबर आपको देखने मिल जाएगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे thank you for reaching out, we are looking your query, however we are facing some technical issues, shall respond we within seventy two hours. यानी आपका जो अकाउंट है लगभग आपका यहाँ पे बहत्तर आवर्स के अंदर अंदर आपका अकाउंट को चेक किया जाएगा। चेक करने के बाद then आपका लगभग छह से सात दिन के अंदर अंदर आपका जो angel one का अकाउंट है परमानेंटली क्लोज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से अपना angel one account को परमानेंटली क्लोज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।